हाय एवरीवन, मैं हूँ सावित्री और आप देख रहे हैं RADHA KI RASOI by SJS। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ kulhad kulfi। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने पैन रख दिया है, इसमें दो टेबल स्पून पानी डालेंगे। पानी मैं इसलिए डाल रही हूँ ताकि दूध तले में लगे ना। एक लीटर दूध है, इसे भी इसे इसमें डालकर बॉयल करेंगे। अब इसे बॉयल होने देते हैं। तो इसमें उबाल आ गया है, इसे थोड़ी देर चलाकर उबालेंगे। फिर उसके बाद अब मीडियम फ्लेम करके दूध को बॉयल होने देते हैं, तब तक दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे 20 से 25 बादाम और 20 से 25 काजू है, इसे ग्राइंड कर लेंगे। दो चम्मच पानी डालकर स्मूथ पेस्ट बनाना है इसका। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार है। अब इसे साइड रख देते हैं। यहाँ पे दो टेबल स्पून पानी, एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर है, इसे भी मिला लेंगे। अच्छे से मिलाएंगे ताकि इसमें कोई लम्स न रह जाए। तो ये भी बैटर बनकर तैयार है कस्टर्ड पाउडर वाला। और यहाँ पे भी दूध बॉयल हो रहा है, थोड़ा किनारे से चला लें ताकि जो किनारे पर लगे हुए हैं वो छूट जाए। और इसे लगातार चलाते हुए पकाना है, नहीं तो फिर ये तले में लग जाएंगे तो स्वाद ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे जो बादाम और काजू का पेस्ट बनाया था इसे डाल देंगे। इसको डालकर भी तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे और लगातार चलाते रहना है फ्रेंड्स, नहीं तो ये तले में लग जाएंगे। अब ये जो कटोरी में थोड़ा पेस्ट लगा था इसे भी थोड़ा सा दूध डालकर छुड़ा लेंगे। अब इसे थोड़ी देर तक और पकाएंगे। और ये जैसे जैसे दूध पक रहा है ड्राई फ्रूट्स के साथ वैसे वैसे गाढ़ा हो रहा है। और इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे फ्लेवर के लिए। अगर आपको इलायची पसंद ना हो तो स्किप कर दें। यहाँ पे कस्टर्ड डालेंगे, थोड़ा थोड़ा डालकर एक हाथ से चलाते रहेंगे, नहीं तो इसमें लम्स बहुत जल्दी पड़ जाते हैं।
इसे लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पे इसे भी तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। तो अब देख सकते हैं बहुत ही प्यारा कलर आया हुआ है फ्रेंड्स। आप इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और यहाँ पे मैंने लिया है डेढ़ सौ ग्राम खांड है, इसे ऐड करेंगे। अगर आपके पास खांड ना हो तो इसी स्टेज पर आप डेढ़ सौ ग्राम चीनी डाल सकते हैं। आप गुड़ डालना चाहें तो गुड़ भी डाल सकते हैं, लेकिन याद रहे बैटर को एकदम ठंडा करके तब डालें। इसे भी चलाते हुए थोड़ी देर तक पका लेंगे। और बहुत ही देख रहे हैं ठीक होता जा रहा है बैटर। इसे चलाते हुए लगातार चलाएंगे, नहीं तो तले में लग जाएंगे। तो अब ये पक चुका है, इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही होनी चाहिए। अगर आपका बैटर ज़्यादा गाढ़ा हो गया है तो थोड़ा सा दूध और ऐड कर सकते हैं। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। अब ठंडा होने के लिए रख देंगे इसे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये बैटर ठंडा हो चुका है, रूम टेम्परेचर का हुआ है अभी। यहाँ पे मैंने कुल्हड़ लिया है, सारे कुल्हड़ में इस बैटर को भर देंगे। बस इतना ही भरना है। और फ्रेंड्स आप इसे ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके भी बताना कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट से डेकोरेट करेंगे। ये काजू है जिसे मैंने काट लिया है और यहाँ पे पिस्ता, इसे भी थोड़ा-थोड़ा सारे कुल्हड़ में डाल देंगे। और यहाँ पे बादाम है जिसको मैंने बीच से कट कर लिया है, तो यहाँ बादाम भी सब भी कुल्हड़ में ऐड करेंगे। आप किसी भी ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर सकते हैं अपने मनपसंद। इसमें से जो ना पसंद हो उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो साढ़े सारे कुल्हड़ तैयार हो चुके हैं।
उतना बैटर से आठ कुल्हड़ तैयार हुआ है फ्रेंड्स। अब इसे फॉइल पेपर से कवर कर देंगे। पूरे कुल्हड़ को फॉइल पेपर से कवर कर देंगे ताकि फ्रीज़र में रखने के बाद इस पे ऊपर से पानी न आए। और इसे फ्रीज़र में रखना है, फ्रिज में नहीं। अब सारे कुल्हड़ तैयार हो चुके हैं। अब सारे को फ्रीज़र में रखेंगे कम से कम आठ से दस घंटे के लिए। तो अब इसे फ्रीज़र में रख देते हैं। अब आठ से दस घंटा हो गया है, फ्रीज़र से निकाल दिए हैं। अब इसे चेक करते हैं, फॉइल पेपर हटाकर सारे कुल्हड़ के। यहाँ पे कुछ स्टिक है, इसे भी लगा देंगे चम्मच। ice cream वाला चम्मच है, इसे भी लगा देंगे सारे कुल्हड़ में। तो सारे कुल्हड़ कुल्फ़ी बनकर तैयार है। इसे निकाल कर भी दिखाते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बना हुआ है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। अब इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए राधे राधे।